Hello friends, welcome to Studykar. दोस्तों, आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे, जो कि 2024 का करंट अफेयर्स होगा। तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से, उन सभी को डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस का री एग्जाम होने वाला है, तो उसके लिए भी ये काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। तो इसके जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हों तो उन्हें आप नोट कर लें, क्योंकि ये पॉइंट आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बायोप्लास्टिक पार्क स्थापित किया जाएगा? आंसर होगा लखीमपुर खीरी में। तो लखीमपुर खीरी में एक बायोप्लास्टिक पार्क स्थापित किया जाएगा और यह लखीमपुर खीरी के किस गांव में या किस तहसील में स्थापित किया जाएगा? तो यह लखीमपुर जिले के गोला गोकर्णनाथ तहसील की कुंभी गांव में स्थापित किया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में प्लास्टिक उत्पादों के कारण होने वाले पर्यावरण प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए ये बायोप्लास्टिक पार्क स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा माता प्रसाद पांडे। तो समाजवादी पार्टी से संबंध रखने वाले माता प्रसाद पांडे उत्तर प्रदेश विधानसभा के विपक्ष के नेता बने हैं और उन्होंने अखिलेश यादव का स्थान लिया है। यानी अभी तक अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश की विधानसभा में विपक्ष के नेता थे, अब उनके स्थान पर माता प्रसाद पांडे को लीडर ऑफ अपोजिशन नियुक्त किया गया है। सतीश महाना वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष हैं और उत्तर प्रदेश की विधानसभा में 403 सदस्य हैं। उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में 100 सदस्य हैं। प्रदीप कुमार दुबे प्रमुख सचिव हैं उत्तर प्रदेश की विधानसभा के और यूपी के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं अभी हाल ही में? मनोज कुमार सिंह। तो ये नियुक्तियां भी आप नोट कर ले। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में किसानों की आय बढ़ाने के लिए वृक्षारोपण अभियान चलाया जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में किसानों की आय बढ़ाने के लिए वृक्षारोपण अभियान चलाया जाएगा, जिसमें किसानों को वृक्षारोपण अभियान में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। तो किसानों को ऐसे पौधे उपलब्ध कराए जाएंगे जो उन्हें आगे चल करके मुनाफा प्रदान कर सकते हैं, यानी फायदा प्रदान कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार के द्वारा नेपाल सीमा पर मित्र वन स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यह फैसला लिया गया है कि उत्तर प्रदेश और नेपाल का जो बॉर्डर है वहां पर मित्र वन स्थापित किया जाएगा। मित्र वन का मतलब ये होगा कि नेपाल की सीमा से जुड़े हुए उत्तर प्रदेश के जितने भी जिले हैं उनमें वृक्षारोपण अभियान किया जाएगा, यानी बॉर्डर पर वृक्षारोपण अभियान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में लव जिहाद के आरोपियों के लिए आजीवन कारावास के लिए विधेयक प्रस्तावित किया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो अब लव जिहाद के आरोपियों को आजीवन कारावास प्रदान किया जा सकता है उत्तर प्रदेश में। अभी तक 10 वर्ष तक की सजा थी, लेकिन अब इसको आजीवन कारावास में बदला गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के हाथरस में हुई भगदड़ की जांच करने के लिए बनाए गए तीन सदस्यीय न्यायिक आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव। तो दोस्तों 3 जुलाई 2024 को एक सत्संग के दौरान हाथरस में भगदड़ हुई थी, जिसमें 121 लोगों की मौत हो गई थी। तो इसकी जांच करने के लिए एक न्यायिक आयोग गठित किया गया है, जिसके अध्यक्ष हैं कौन? सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव। और इसके दो सदस्य हैं। तो पहले सदस्य हैं सेवानिवृत्त आईएएस ऑफिसर हेमंत राव और दूसरे सदस्य हैं सेवानिवृत्त आईपीएस ऑफिसर भावेश कुमार सिंह। अगला क्वेश्चन है, लाल सिर वाले गिद्धों के लिए दुनिया का पहला संरक्षण केंद्र किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। तो दोस्तों लाल सिर वाले गिद्धों के लिए दुनिया का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में स्थापित किया जाएगा। और ये जो लाल सिर वाले गिद्ध हैं, इन्हें एशियन किंग वल्चर के नाम से भी जाना जाता है। यह प्रजाति 2007 से आईयूसीएन की रेड लिस्ट में भी शामिल है। और इस केंद्र का नाम क्या होगा? जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023-24 में ट्रांसमिशन लाइन जोड़ने में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? आंसर हो जाएगा इसका उत्तर प्रदेश। तो देखिए, अभी केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के द्वारा कुछ आंकड़े पेश किए गए हैं और इसमें यह बताया गया है कि ट्रांसमिशन लाइन ने जोड़ने के मामले में उत्तर प्रदेश नंबर एक पर रहा है, दूसरे स्थान पर गुजरात, तमिलनाडु तीसरे और चौथे स्थान पर आंध्र प्रदेश रहा है। 2022-23 में भी ट्रांसमिशन लाइनें जोड़ने के मामले में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर रहा है। ट्रांसमिशन लाइन का मतलब ये है कि जो तार बिछाए जाते हैं ना बिजली के, उनको जोड़ने के मामले में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज किस जिले में स्थापित किया गया है? आंसर हो जाएगा चित्रकूट में। तो उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले के तुलसी जलप्रपात में उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया गया है। देखिए, ये ग्लास का ब्रिज बनाया गया है, कांच का ब्रिज बनाया गया है और इसकी आकृति धनुष के आकार की है और ये उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया गया है, यानी कि इस पर लोग चल सकते हैं। इसकी लंबाई है 25 मीटर और चौड़ाई है इसकी 35 मीटर। अगला क्वेश्चन है, त्रिनेत्र ऐप 2.0 किस राज्य की पुलिस ने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश पुलिस ने त्रिनेत्र ऐप 2.0 को राज्य में अपराध की रोकथाम और जांच में मदद के लिए तैयार किया है और इसको लॉन्च किसने किया है? उत्तर प्रदेश के डीजीपी प्रशांत कुमार ने। तो ये सभी फैक्ट आप नोट करते जाइएगा। दोस्तों, आप studykar के ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ऐप पर आपको paid course, e book, test series, daily current affairs की पीडीएफ और टेस्ट पास मिल जाएगा।
टेस्ट पास में भारत के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हैं उनके लिए टेस्ट मिल जाएंगे और इस टेस्ट की वैलिडिटी होगी एक वर्ष के लिए। तो यहाँ पर आप अपनी तैयारी को परख सकते हैं। तो अगर आप टेस्ट पास प्राप्त करना चाहते हैं तो उससे पहले आप ऐप को डाउनलोड करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ज्ञानवापी कहाँ स्थित है जिसके तहखाने में जिला अदालत ने पूजा करने की इजाजत दी है? आंसर हो जाएगा वाराणसी। तो वाराणसी में स्थित है ज्ञानवापी, तो उसके तहखाने में पूजा करने की इजाजत दी है जिला अदालत ने। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किस बीमारी के उन्मूलन के लिए वार्षिक मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान शुरू किया गया था? आंसर हो जाएगा फाइलेरिया। तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा 5 से 15 फरवरी 2024 तक फाइलेरिया को खत्म करने के लिए एक वार्षिक मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान शुरू किया गया था, जिसके अंतर्गत घर घर जाकर लोगों को फाइलेरिया की रोकथाम के लिए दवा खिलाई गई थी। एक पॉइंट आपको जरूर याद रखना है कि केंद्र सरकार ने यह लक्ष्य रखा है कि 2027 तक देश को फाइलेरिया से मुक्त किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा 60 पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल को। तो ये हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो इसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन 2024 संस्थागत श्रेणी में प्रदान किया गया है। आपको याद रखना है कि सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2019 से प्रदान किया जा रहा है। तो यह व्यक्तिगत श्रेणी और संस्था श्रेणी में दिया जाता है। तो संस्था श्रेणी में 60 पैरासूट फील्ड हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश को यह अवार्ड दिया गया है। जब किसी संस्था को यह अवार्ड दिया जाता है तो उसके अंतर्गत इक्यावन लाख रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है और जब किसी व्यक्ति को यह पुरस्कार दिया जाता है तो उसमें 5 लाख रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है। यह पुरस्कार हर साल 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पर प्रदान किया जाता है। पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में 19,100 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का बुलंदशहर में। तो दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में 19,100 करोड़ से अधिक की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया था। ये परियोजनाएं रेल, सड़क, तेल और गैस और शहरी विकास एवं आवास जैसी कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से संबंधित थी। पीएम मोदी ने इंडियन ऑयल की 255 किलोमीटर लंबी डूंडला गबारिया पाइपलाइन का भी उद्घाटन किया है, जो करीब 700 करोड़ रुपए की लागत से बनाई गई है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसे भी आप नोट कर लें। अगला क्वेश्चन है, यूपी गौरव सम्मान किसे प्रदान किया गया है?
आंसर हो जाएगा डॉक्टर रितु करिधल और नवीन तिवारी को। तो इन दोनों लोगों को यूपी गौरव सम्मान 2024 प्रदान किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी ए और बी दोनों। तो लखनऊ की रहने वाली डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव और कानपुर के नवीन तिवारी को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान प्रदान किया गया है। दोस्तों, इस सम्मान के तहत 11 लाख रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है और यह पुरस्कार हर साल उत्तर प्रदेश दिवस यानी 24 जनवरी को प्रदान किया जाता है। दोस्तों, रितु करिधल के बारे में आपको याद रखना है कि वह एक वैज्ञानिक और एरोस्पेस इंजीनियर हैं। अगला क्वेश्चन है, अयोध्या राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा किस तिथि को हुई थी? आंसर हो जाएगा 22 जनवरी 2024 को। दोस्तों, राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है? 161 फीट। राम मंदिर में खंभे कितने हैं? तीन सौ बानवे। बजट कितना था? लगभग 1800 करोड़ का। और जो मूर्ति स्थापित की गई है उसमें सूर्य, ओम, गणेश, चक्र, शंख, गदा, स्वास्तिक की आकृति बनी हुई है। राम मंदिर में पांच मंडप हैं और आपको याद रखना है कि रामलला की जो मूर्ति बनाई गई है उसको किसने बनाया है? कर्नाटक के मूर्तिकार अरुण योगी राज ने। राम मंदिर का डिजाइन किसने किया था? चंद्रकांत सोमपुरा ने उन्नीस सौ नवासी में यह डिजाइन किया हुआ था। और राम मंदिर का निर्माण किन कंपनियों ने किया है? तो टाटा ग्रुप और एल एंड टी कंपनी ने तैयार किया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सौर ऊर्जा संचालित नाव किस नदी में चलेगी? आंसर हो जाएगा सरयू नदी में। तो दोस्तों, अयोध्या में सरयू नदी पर सौर ऊर्जा संचालित नाव चलाई जाएंगी, यानी उनको लॉन्च किया जाएगा। इस पहल का उद्देश्य है अयोध्या को एक मॉडल सौर शहर के रूप में बदलना। इस नाव को किसने डेवलप किया है? यूपी नीडा ने डेवलप किया है। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार पिछले नौ सालों में कितने लोग गरीबी से बाहर निकले हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चौबीस दशमलव आठ करोड़। तो नीति आयोग के द्वारा अभी हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें यह बताया गया है कि भारत में पिछले नौ सालों में चौबीस दशमलव आठ करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा लोग उत्तर प्रदेश से हैं, पांच दशमलव नौ चार करोड़। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने आपदाओं की पूर्व चेतावनी के लिए राहत वाणी केंद्र लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा आपदा की पूर्व चेतावनी के लिए एक राहत वाणी केंद्र स्थापित किया है, जिसके माध्यम से आम लोगों को प्राकृतिक आपदाओं की जानकारी प्रदान की जा सकेगी। पहले ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन कहां किया गया है? आंसर हो जाएगा वृंदावन। और वृंदावन किसके अंतर्गत आता है? मथुरा के अंतर्गत आता है, इस बात को आप याद रखिएगा।
तो मथुरा जिले के वृंदावन में पहले अखिल भारतीय बालिका सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया गया है। इस स्कूल का क्या नाम रखा गया है? संवेद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल। अगला क्वेश्चन है, हॉट कुक्ड मील योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह योजना उत्तर प्रदेश राज्य में शुरू की गई है। तो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश में हॉट कुक्ड मील योजना की शुरुआत की है, जिसके तहत आंगनबाड़ियों में तीन से छह साल के बच्चों को पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिजली उपभोक्ताओं के लिए कंज्यूमर ऐप किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो यह उत्तर प्रदेश में लॉन्च किया गया है। तो उत्तर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री ए के शर्मा ने कंज्यूमर ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के माध्यम से बिजली उपभोक्ता अब खुद ही बिल निकाल सकेंगे और समय पर जमा भी कर सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा चंद्रनगर, यानी अब फिरोजाबाद चंद्रनगर के नाम से जाना जाएगा। इसके लिए उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की मंजूरी भी मिल गई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने किसकी जयंती पर 25 नवंबर को नो नॉन वेज डे घोषित किया है? आंसर हो जाएगा साधु टी एल वासवानी। तो साधु टी एल वासवानी के जन्म दिवस यानी 25 नवंबर को उत्तर प्रदेश में सभी बूचड़खाने और मांस की दुकानें बंद रहेंगी, यानी कि इसे नो नॉन वेज डे घोषित किया गया है। टी एल वासवानी के बारे में कुछ बेसिक जानकारी डिस्कस करते हैं। तो इनका जन्म 25 नवंबर अठारह को हैदराबाद में हुआ था। उनका पूरा नाम है साधु थावरदास लीलाराम वासवानी। वह भारत के शिक्षाविद एवं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। वासवानी ने शिक्षा में मीरा आंदोलन चलाया था। उन्होंने पुणे में साधु वासवानी मिशन की स्थापना भी की थी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार के द्वारा सीएम फेलोशिप कार्यक्रम शुरू किया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने एस्पिरेशनल सिटी योजना के तहत सीएम फेलोशिप कार्यक्रम लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य है युवा नागरिकों को शहरी विकास योजना और निगरानी कार्यों में योगदान करने में सक्षम बनाना। अगला क्वेश्चन है, श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह परिसर कहाँ स्थित है, जिसका सर्वे करने के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आदेश दिया है? आंसर हो जाएगा मथुरा। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मथुरा के श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह विवादित परिसर को लेकर के फैसला सुनाया है। तो कोर्ट ने हिंदू पक्ष की याचिका स्वीकार करते हुए सर्वे का आदेश जारी किया है और हाईकोर्ट के जस्टिस मयंक कुमार जैन की सिंगल बेंच ने यह फैसला सुनाया है। और इसके अंतर्गत तेरह दशमलव तीन सात एकड़ विवादित जमीन का कोर्ट कमिश्नर सर्वे करेंगे। टीम जाकर साक्ष्य एकत्रित कर कोर्ट को रिपोर्ट देगी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने को मंजूरी दे दी है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए यानी संतावन।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश के संतावन जिलों में साइबर थाने खोले जाएंगे। इन थानों की स्थापना लगभग एक अरब सत्ताईस करोड़ चौबीस लाख इक्यावन हजार रुपए के खर्च से की जाएगी और इनके माध्यम से बढ़ते हुए साइबर अपराध पर अंकुश लगाया जा सकेगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में संस्कृति उत्सव मनाया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में 25 दिसंबर से 26 जनवरी 2024 तक संस्कृति उत्सव मनाया गया है और इसका उद्देश्य था उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत को समृद्ध करना। और इसकी थीम क्या थी? उत्तर प्रदेश पर्व, हमारी संस्कृति हमारी पहचान। अगला क्वेश्चन है, अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा अयोध्या धाम। तो अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अब अयोध्या धाम जंक्शन कर दिया गया है, इस बात को आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सेवा का शुभारंभ किसने किया है? आंसर हो जाएगा योगी आदित्यनाथ जी ने। तो उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी ने वटेश्वर, जो कि आगरा में है, वहां से आगरा मथुरा पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत की है। तो यह आगरा और मथुरा के बीच पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय करेगी, यानी ये हवाई जो सेवा शुरू की गई है इसमें पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सीएम ग्रिड्स योजना को लागू करने के लिए यूआरआईडीए की स्थापना की है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश सरकार के शहरी विकास विभाग ने एक शहरी सड़क बुनियादी अवसंरचना विकास एजेंसी यानी यूआरआईडीए की स्थापना की है और इसका प्रमुख उद्देश्य है सीएम ग्रिड्स योजना को जमीन पर लागू करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े कोका कोला बॉटलिंग प्लांट का लोकार्पण कहां किया गया है? आंसर हो जाएगा अमेठी में। तो अमेठी जिले के भादर के त्रिसुंडी में स्थित औद्योगिक क्षेत्र में 900 करोड़ की लागत से बने SLMG beverages private limited के कोका कोला बॉटलिंग प्लांट का अभी हाल ही में लोकार्पण किया गया है और इसका लोकार्पण किसने किया था? सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने। प्रोजेक्ट में करीब 900 लोगों को सीधे रोजगार मिलने की उम्मीद है। किस राज्य सरकार के द्वारा गौवंशों की जनगणना कराई जाएगी? आंसर हो जाएगा इसका उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने गौवंशों की वास्तविक संख्या का पता लगाने और उनके कल्याण के लिए योजना बनाने के लिए उनकी गणना कराने का निर्णय लिया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की आनंदा डेयरी ने पशुधन सुधार के लिए किस देश की कंपनियों के साथ समझौता किया है? आंसर हो जाएगा ब्राजील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की आनंदा डेयरी ने पशुधन सुधार के लिए किस देश की कंपनियों के साथ समझौता किया है? आंसर हो जाएगा इसका ब्राजील। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश के डेयरी क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश की आनंदा डेयरी ने ब्राजील की कंपनियों के साथ एक समझौता किया है।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने बाईस लाख तैंतीस हजार दिए जला करके छठवीं बार गिनीज विश्व रिकॉर्ड बनाया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की सरकार ने राम की पौड़ी सहित अयोध्या के इक्यावन घाटों पर बाईस लाख तेईस हजार दिए जला करके छठवीं बार गिनीज विश्व रिकॉर्ड बनाया है। अगला क्वेश्चन है, होली अयोध्या ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा। तो होली अयोध्या ऐप उत्तर प्रदेश की पर्यटन विभाग के द्वारा तैयार किया गया है। इस ऐप को उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने लॉन्च किया था। हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान किस राज्य में शुरू किया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है और इसका उद्देश्य है छात्रों के लिए समान अवसर पैदा करना। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने अंतर्देशीय मछली पालन में पहला स्थान प्राप्त किया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश ने मैदानी क्षेत्र में अंतर्देशीय मछली पालन में पूरे देश में पहला स्थान प्राप्त किया है और यह आंकड़े किसने पेश किए हैं? मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने। उत्तर प्रदेश मत्स्य विकास विभाग के कैबिनेट मंत्री कौन है? डॉक्टर संजय कुमार निषाद। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार के द्वारा स्कूल शेड्यूल में बदलाव किया जाएगा? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश नई शिक्षा नीति यानी एनईपी लागू करेगी, जिससे स्कूलों में पढ़ाई के घंटों में कटौती की जाएगी। तो स्कूलों में उनतीस घंटे पढ़ाई होगी और सोमवार से शुक्रवार तक कक्षाएं पांच से साढ़े पांच घंटे लंबी होंगी। हर माह के सभी दूसरे शनिवार को कक्षाएं दो से ढाई घंटे की होंगी और अन्य दो शनिवार को अवकाश रहेगा। तो इस प्रकार का शेड्यूल जारी किया गया है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर कौन बनेगा? आंसर हो जाएगा अयोध्या। तो उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर कौन बनने जा रहा है? अयोध्या। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग यानी यूपी नीडा के द्वारा अयोध्या को सोलर सिटी के रूप में विकसित करने का काम किया जा रहा है। तो सरयू नदी के किनारे एक सोलर पार्क भी डेवलप किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने स्वतंत्रता सेनानी राजा राव की प्रतिमा का अनावरण कहां किया है? आंसर हो जाएगा उन्नाव में। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के डोंडिया खेड़ा गांव में स्वतंत्रता सेनानी राजा राव राम बख्श सिंह की घुड़सवारी की प्रतिमा का अनावरण किया है। यहां पर आप उस प्रतिमा को देख सकते हैं। उन्होंने 804 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी किया है उन्नाव जिले में।
गंगा डॉल्फिन को किस राज्य का जलीय जीव घोषित किया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश का जलीय जीव क्या बना है? Ganga dolphin. CM Yogi Adityanath ji ने ऑफिशियली तौर पर गंगा डॉल्फिन, जिसका वैज्ञानिक नाम क्या है, प्लेटनिस्टा गैंगेटिका, को राज्य के जलीय जीव के रूप में घोषित किया है। जो गंगा डॉल्फिन है यह मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश की गंगा, यमुना, चंबल, घाघरा और राप्ती और गेरुआ नदियों में निवास करती है। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ त्योहार स्वस्थ त्योहार अभियान किस राज्य में शुरू किया गया है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने आगामी त्योहारों के लिए मंदिरों और आसपास के क्षेत्रों में विशेष स्वच्छता अभियान शुरू किया है, जिसका नाम है स्वच्छ त्योहार स्वस्थ त्योहार। अगला क्वेश्चन है, मिशन महिला सारथी का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में मिशन महिला सारथी का शुभारंभ किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की गई है? अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की गई है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के शहरों में जो ट्रैफिक जाम लगता है उससे निपटने के लिए एक ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद म्यूजियम यानी हॉकी म्यूजियम कहाँ स्थापित किया गया है? तो यह झांसी में स्थापित किया गया है। तो उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी ने इसका लोकार्पण किया है और यह जो म्यूजियम बनाया गया है यह हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के नाम पर बनाया गया है और यह हॉकी को समर्पित देश का पहला म्यूजियम है। इस बात को भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कहां मंदिर संग्रहालय बनाया जाएगा? आंसर हो जाएगा अयोध्या में। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने भारतीय मंदिरों की स्थापत्य विरासत और वैज्ञानिक पहलुओं को प्रदर्शित करने के लिए अयोध्या में एक मंदिर संग्रहालय बनाने की घोषणा की है। ठीक है, तो यहां पर मंदिरों की जो संस्कृति है वो बताई जाएगी। नंदिनी कृषक समृद्धि योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह योजना उत्तर प्रदेश राज्य में शुरू की गई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के मवेशियों की नस्ल बढ़ाने और दूध के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए नंद बाबा मिशन के तहत नंदिनी कृषक समृद्धि योजना की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन है, पहले उत्तर प्रदेश इंटरनेशनल ट्रेड शो का उद्घाटन किसने किया है? आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने। तो ग्रेटर नोएडा में India expo centre and mart में उत्तर प्रदेश के पहले इंटरनेशनल ट्रेड शो का आयोजन किया गया था 21 से 25 सितंबर 2023 तक। तो ये फैक्ट भी आप नोट कर सकते हैं। और यहाँ पर एक और क्वेश्चन बन जाता है कि India expo centre and mart कहाँ है? तो ये ग्रेटर नोएडा में है। दोस्तों, अब आपके लिए एक क्वेश्चन भी है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो क्वेश्चन क्या है, त्रिनेत्र ऐप 2.0 किस राज्य की पुलिस ने लॉन्च किया है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप studykar के टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं।
तो आपको टेलीग्राम पर जाना है और studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो हमारा चैनल मिल जाएगा, उसे ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको Pdf वगैरह ये सभी मिल जाएगा। ऐप पर जनवरी 2024 से अगस्त 2024 तक के current affairs की ई बुक मिल जाएगी, जिसमें 500 एमसीक्यूज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में इंक्लूड किए गए हैं। ये ई बुक काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से। जुलाई 2024 के current affairs की ई बुक भी आपको ऐप पर मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में, तो इसको आप वहां से प्राप्त कर लीजिएगा। ऐप पर डेली current affairs का टेस्ट हर रोज आयोजित किया जाता है, तो इसको भी आप दे सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री होता है, तो इसको आप प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप ऐप के ई बुक वाले सेक्शन पर जाएंगे तो वहां पर आपको monthly current affairs, yearly current affairs, half yearly current affairs की ई बुक मिल जाएगी। इसके अलावा सभी राज्यों के जीके की ई बुक भी मिल जाएगी और जीके भी मिल जाएगा आपको टॉपिक वाइज। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें। आप हमारे व्हाट्सएप चैनल और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।